नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हे भगवान, कब इस नर्क से छुटकारा मिलेगा? मित्रों, जिंदगी का सबसे बड़ा सवाल है। आखिर आपने अपने जीवन में बहुत दुख सह लिए हैं। यकीन के साथ कहता हूं कि सच सुनकर आपकी आंखों से आंसू नहीं रुकेंगे। मित्रों, दिनांक 14 अप्रैल से 20 अप्रैल यानी कि इन सात दिनों में आपके जीवन में जो घटनाएं घटने वाली है मित्रों, वह बड़ी ही भयंकर होने वाली है। एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले तो सिर्फ वही भक्त इस वीडियो को लाइक करें जो अपने माता-पिता से सच्चा प्यार करते हैं और कमेंट बॉक्स में गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य ही लिख दीजिएगा। मित्रों, इस वीडियो में बताएंगे कि आने वाले सात दिन आपके लिए कैसे रहने वाले हैं, क्या शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, क्या अशुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होगी, क्या सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा। समस्त बातें समस्त ग्रहों की चाल के आधार पर एवं नक्षत्रों की चाल के आधार पर हम आपको बताने वाले हैं। तो आइए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बात करते हैं आने वाले सात दिनों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की।
तो मित्रों, इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि इस बात की अच्छी संभावनाएं हैं कि आप अपनी शारीरिक बीमारियों से बेहतर हो जाएंगे और आप जल्द ही अपने निजी जीवन में लौट आएंगे। मित्रों, इस वक्त आपको कुछ शारीरिक समस्याएं अत्यधिक तनाव दे रही है, सता रही है, तो आपको बता देते हैं कि सारी तनाव और चिंताएं और बीमारियां दूर होगी और घर की छोटी-छोटी बातों पर आपका काफ़ी पैसा बर्बाद हो सकता है, जिससे आपको मानसिक तनाव भी हो सकता है। मित्रों, बच्चों के साथ आपको समय बिताने की सलाह दी जाती है क्योंकि आपके जीवन में इस वक्त बहुत तनाव है। बच्चों के साथ समय व्यतीत करने से मित्रों आपके तनाव में कमी होगी और जीवन में आपको बहुत कुछ प्राप्त होगा। साथ ही आप सभी को बता देते हैं कि आपके दिल और दिमाग में रोमांस सबसे अहम रहेगा क्योंकि आप अपने प्रिय से मिलेंगे। मित्रों, जब आप अपने प्रिय से मिलने जाएं तो कुछ गिफ्ट लेकर जाएं और उपहार के रूप में उन्हें दे दें। साथ ही आप सभी को बता देते हैं कि मित्रों, कुछ नया सीखने की आपकी ललक काबिल तारीफ है।
आप अपना खाली समय अपनी माँ की सेवा में बिताना चाहेंगे, लेकिन आखिरी समय में किसी काम के आ जाने से यह संभव नहीं हो पाएगा। इससे आपको थोड़ी परेशानी होगी। मित्रों, इस वक्त यदि आप किसी से किसी भी प्रकार का कोई भी वादा कर रहे हैं तो बहुत सोच समझ कर करना, क्योंकि आपके जीवन में पहले ही इतनी व्यवस्था बनी हुई है कि आप किसी के विश्वास को और मित्रों किसी के वादे को पूरा नहीं कर पाएंगे। जीवन साथी की वजह से आपको लगेगा कि धरती पर ही स्वर्ग है, क्योंकि आपका जीवन साथी आपके लिए हर वो चीज़ करने का प्रयास करेगा जो आपको खुशी दे। मित्रों, जीवन साथी के साथ आपकी काफ़ी कठिन बातचीत होगी, लेकिन याद रखें, सहयोग और संचार एक मजबूत रिश्ते की कुंजी है। मित्रों, ऐसी कुंजी है जो हर ताले को खोल देती है, इसलिए आपको सहयोग करना है। आपको अपने हितों पर ध्यान देना चाहिए और अपने लिए समय निकालना चाहिए। आपके परिवार के सदस्यों को आपसे साझा करने के लिए उन्हें बहुत सी समस्याएं हो सकती है, लेकिन उन्हें गंभीरता से बिल्कुल नहीं लेना है। मित्रों, खुशनुमा दिन बिताने के लिए तनाव और परेशान करने वाली चीज़ों से बचने की कोशिश करें, क्योंकि जीवन में खुशियां आना आपका सबसे बड़ा सपना है मित्रों, और सबसे बड़े सपने को पूरा करने के लिए आपको कुछ चीज़ों से दूर रहना होगा। मित्रों, पैसों को बहुत सोच समझकर खर्च करें और परिवार के साथ में समय बिताएं। अगर लोग आपसे बात करने की कोशिश करते हैं तो उन्हें इग्नोर करें और शांत रहें, क्योंकि इस वक्त आपके विरोधियों की संख्या बढ़ रही है, विरोधियों की तादाद बढ़ रही है। मित्रों, हर समय अपने प्यार का इजहार करना सही नहीं है। बता देते हैं कि इससे आपका रिश्ता बेहतर होने के बजाय बिगड़ सकता है। आप कड़ी मेहनत और धैर्य से अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। आराम करें और उन कुछ चीज़ों का आनंद लें जो आप बचपन में किया करते थे, क्योंकि आपके पास पर्याप्त समय नहीं है, इसलिए आपके और आपके साथी के बीच निराशा की भावना पैदा हो सकती है। मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि आप खुश और रोमांटिक महसूस कर सकते हैं। आप अपने दोस्तों के साथ समय बिताना चाह सकते हैं और लंबी अवधि के निवेश से बच सकते हैं। दफ्तर में आप किस तरह का काम करते हैं इस बारे में भी आपको सावधान रहना चाहिए, क्योंकि इससे आपके माता-पिता नाराज हो सकते हैं। मित्रों, यह जो समय है, यह समय संगीत सुनने और बाकी दुनिया को भूलने का है। आपको अपना समय और ऊर्जा दूसरों की मदद करने में लगानी चाहिए, लेकिन ऐसी चीज़ों में शामिल होने से बचें जिनसे आपका कोई सरोकार नहीं है। साथ ही मित्रों, बता देते हैं कि आपको
बहुत ही बढ़िया मौका मिलेगा। आप खुश और रोमांटिक महसूस कर सकते हैं और आप अपने दोस्तों के साथ समय बिताना चाह सकते हैं और लंबी अवधि के निवेश से बच सकते हैं। दफ्तर में आप किस तरह का काम करते हैं इस बारे में भी आपको सावधान रहना चाहिए, क्योंकि इससे आपके माता-पिता आपसे नाराज हो सकते हैं। मित्रों, इस बारे में भी आपको सावधान रहना चाहिए। बता देते हैं कि समय और ऊर्जा दूसरों की मदद करने में लगानी चाहिए, लेकिन ऐसी चीज़ों में शामिल होने से बचें जिससे आपका जीवन बिगड़े। मित्रों, ऐसी चीज़ें करें जो आपको खुश रखें और आपको आराम दे। इससे आपको कई स्रोतों से आर्थिक लाभ प्राप्त होगा। दोस्त और रिश्तेदार आपकी मदद करेंगे और उनसे आपको काफ़ी खुशी महसूस भी होगी। इस वक्त आपको जिन जिन लोगों से सहयोग की अपेक्षाएं रखनी है आप रख सकते हैं मित्रों। साथ ही में एक बात का और ध्यान रखिएगा कि आपको अचानक गुलाबों की महक आएगी और ये प्यार का नशा है, इसे महसूस करो। आपका जोश और आत्मविश्वास ऊंचा रहेगा और आप उम्मीद से बेहतर करेंगे। मित्रों, आप खाली समय में कुछ ना कुछ नया काम करने की सोचेंगे, लेकिन आप इस काम में इतना उलझ सकते हैं कि कोई ज़रूरी काम भूल भी सकते हैं। इस बात की भी संभावना है कि आपके और आपके जीवन साथी के बीच तनाव बढ़ सकता है। अगर इससे परहेज नहीं किया गया तो इसके दूरगामी परिणाम अच्छे नहीं होंगे। मित्रों, भागदौड़ भरी जिंदगी से राहत मिलने की पूरी संभावना है। भागदौड़ भरे दिन में आप आसानी से क्रोधित हो सकते हैं और आप अपने किसी करीबी दोस्त की मदद से अपने कारोबार को बेहतर बनाने के लिए कुछ ज़रूरी कदम उठा सकते हैं, लेकिन कदम को जल्द से जल्द मित्रों बढ़ाने की आवश्यकता है। आपको अपने मेहमानों के साथ खराब व्यवहार नहीं करना चाहिए, इससे आपका परिवार दुखी हो सकता है। मित्रों, घर आए मेहमानों को आपको इज्जत देना है, उनका सम्मान करना है। मित्रों, आप अपने जीवन में प्यार की मीठी सिर्फ घुलते घुलते महसूस करेंगे। अपने काम और प्राथमिकताओं पर ध्यान दें और बच्चे आमतौर पर व्यस्त दिन में खेल खेलने में बहुत मजा कर सकते हैं, इसलिए माता-पिता को सावधान रहना चाहिए। जीवन साथी के प्यार से घिरे होने पर आप बहुत खुश महसूस कर सकते हैं।
और मित्रों, परिस्थितियां सदैव एक सी नहीं रहती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। परिस्थितियों में बड़ा परिवर्तन बहुत जल्द ही आने वाला है। साथ ही आप सभी को बता देते हैं कि भाई बहनों के बीच में छोटी सी बात को लेकर कलह हो सकता है। विवाद की जड़ को जानने की कोशिश करें और उसे मिटाने का प्रयास करें। तो अब आप सभी को बता देते हैं कि वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दीजिएगा। दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञान वर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाए।